क्या जबरदस्त एक्सपायरी थी, पूरा का पूरा छक्के पे छक्का हमने आज लगाया। क्या हमने आज दिन भर में किया, और मैं यहाँ पे कल के लेवल्स के बारे में डिस्कस <laughs> करने वाला हूँ क्योंकि मैंने बिल्कुल भी आज लेवल्स चेंज नहीं किए हैं। मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि कैसे fantastic dot to dot Nifty वही लेवल पे आके ऊपर से रेजिस्टेंस लिया और नीचे से सपोर्ट लिया। अब आप बोलोगे ये क्या है, ये क्या जादू है, ये क्या है, ये क्या चल रहा है? ये कुछ भी नहीं है, ये प्योर सिंपल टेक्निकल एनालिसिस है जो आपको मैं यहाँ पे सिखाता हूँ। बट आपको क्या करना है, अगर आप नए हो चैनल को सब्सक्राइब, बेल बटन को हिट। अगर आपको आज का जैसे हमने फंटास्टिक हीरो जीरो ट्रेड लिया था ऐसे एनालिसिस आपको चाहिए तो आपको क्या करना है, व्हाट्सएप में डिस, डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप की लिंक दी है, उसको क्लिक करके हमारे फैमिली में ज्वाइन करना है। आज मैं आपको क्या-क्या बताने वाला हूं। सबसे पहले तो दिन भर में कौन से ट्रेड लिए, एक भी स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ, fantastic four X five X hero zero trade लिया, उसके बारे में बताऊंगा। बाद में मैं बताऊंगा कि हमारे जो तीन दर्शक है, त्रिवेदी जी ने जीएनएफसी के बारे में पूछा है, एचईएससी ने पॉलीकैब के बारे में पूछा है, महेश जी ने मार्क्सन के बारे में पूछा है। ये तीनों का एंड में मैं एनालिसिस करूंगा। निफ्टी का एनालिसिस कल क्या होने वाला है, मार्केट कैसे रिएक्ट करने वाला है, उसका डिटेल में डिस्कशन करेंगे। बैंक निफ्टी का भी डिस्कशन करेंगे। और मुझे अच्छा लगा जब आपने लिखा कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का जो सिर्फ मैंने एक ट्रेलर बताया था, मैंने आपको क्या प्रॉमिस किया है कि अगर वापस आज डेढ़ हजार कमेंट्स होते हैं, डेढ़ हजार कमेंट्स, तो मैं पूरा का पूरा 25 मिनट का सपोर्ट का इन डेप्थ एनालिसिस, जहां पे मैं एक एक पॉइंट आपको बताने वाला हूं कि सपोर्ट होता क्या है, सपोर्ट बनता कैसे है, ओपन इंटरेस्ट सपोर्ट के साथ कैसे रिएक्ट करते हैं, सपोर्ट क्यों टूटता है, सपोर्ट पे क्यों बाउंस होता है, मूविंग एवरेज से कैसे सपोर्ट को ढूंढ सकते हैं, आरएसआई से कैसे ढूंढ सकते हैं। जो कुछ भी मेरे दिमाग में सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के बारे में है वो पूरा का पूरा मैं ये बोर्ड पे आपको बताने वाला हूं। बट बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपको ये सैटरडे का लेक्चर चाहिए, यूट्यूब पे चाहिए, तो आपको मेरे लिए एक काम करना पड़ेगा।
आज के लिए टारगेट है अढ़ाई हजार लाइक्स और डेढ़ हजार कमेंट्स, क्योंकि आज हमने एक्सपायरी में भी बहुत ज्यादा पैसा कमाया है। अब सबसे पहले मैं दिखाऊंगा कि आज हमने क्या-क्या किया। अब पूरा का पूरा मैं आपको बोलूंगा, व्यू हमेशा हमारा क्लियर होना चाहिए। हमें पता था कि पीई साइड ही चलने वाला है, छोटे-छोटे सीई के ट्रेड ले सकते हैं, बट जो बड़ी मूव आएगी वो नीचे के डायरेक्शन में ही आएगी। तो हमने क्या किया, हमने बैंक निफ्टी का पी लिया। अगर आप देखोगे एंट्री थी 170 की, 46,200 का पी था और आप हैरान हो जाओगे ये 500 तक गया, यानी कि आज ये पीई पे ही 4 और 5x रिटर्न हाँ हो गया। तो ये तो फंटास्टिक था। उसके बाद में क्या किया हमने, हीरो जीरो के दो ट्रेड्स लिए। अब यहाँ पे 19,650 का जो पी है ना, ये यहाँ पे हमने पहला जो दिया था 10 का मैंने एनालिसिस किया था, लगभग लगभग 40 तक गया। तो ये जो सिंगल पी जिन जिन्होंने आज देखा मुझे कमेंट करके बताना। उसके बाद में हमने स्ट्रैटेजी भी की, ये फंटास्टिक एक्सपायरी स्ट्रैटेजी होती है, ये आपको फिन निफ्टी में भी करने को मिलता है, निफ्टी में भी करने को मिलता है, बैंक निफ्टी में भी करने को मिलता है। ये मैं आपको डिटेल में सिखाता हूं डेढ़ घंटा, बट कैसे करना है क्या करना है आप ये बाद में मेरे से सीख सकते हो। बट सबसे पहले क्या है कि इसका रिजल्ट आपने देखा रहेगा। और ये हफ्ते में दो बार हम करते हैं, इसके लिए व्हाट्सएप की जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में उसे क्लिक करके ज्वाइन करना। अब आइए देखते हैं कि क्या हुआ था कल। ओके, ये कल के ही लेवल से मैंने बिल्कुल हाथ नहीं लगाया है। 19870 का कहा था कि टारगेट होगा। आप देखोगे मॉर्निंग में ही 15 मिनट्स का चार्ट है, मैं कुछ भी हाथ नहीं लगा रहा हूं, 15 मिनट्स का चार्ट है। आप देखोगे परफेक्ट 19870 का टारगेट, ऑफकोर्स बहुत छोटा टारगेट था, बट लेवल्स को देखो कैसे रिस्पेक्ट करता है, लेवल्स को देखो कैसे रिस्पेक्ट करता है मार्केट, ये जानना जरूरी है। और ये तो जस्ट 2 या 3% है, मार्केट के और बहुत सारे राज है जो आप सीख सकते हो। अब यहां से आपको अगर याद रहेगा, याद नहीं रहेगा कल का वीडियो बार बार देखो, बार बार देखो। आपको मैंने कहा था कि ट्रेंड बुलिश है, ओके, और ये वाला पॉइंट 19610 के जब नीचे जाएगा मार्केट तो ही ट्रेंड वापस बेरिश हो जाएगी, ओके। अब यहाँ पे दुविधा क्या है, तो मार्केट ने बाउंस किया, इसका मैं ये कर दूंगा, बट और एक इसमें मैंने वर्ड डाला था, देखो आपको पुट खरीदना है तो 19610 के बाद ही खरीद सकते हो, but at the same time आप 100 पॉइंट्स लूज करोगे, राइट। तो मैंने आपको ये भी गुरु मंत्र दिया था कि अगर ये लेवल के नीचे 19720 के अगर नीचे मार्केट चला जाता है तो आप 610 तक पी आराम से ट्रेड कर सकते हो। मोर और लेस ये पूरा का पूरा गैप फिल हो जाएगा और आप हैरान हो जाओगे, यही लॉजिक पे हमने हीरो जीरो की एक्सपायरी और ये सब सेट की थी। आप देख सकते हो कितना बढ़िया 19610 तक आया। ओके, अब यहां से कल क्या होगा ये भी इंटरेस्टिंग है, थोड़ा सा देख लेना क्योंकि ये फंटास्टिक आगे का एनालिसिस होना है। यहां तक अगर आपको सब कुछ जो कल का फॉलो कर रहे हो, एक भी मेरा एपिसोड मिस मत करना। एपिसोड मिस करोगे मार्केट की स्टोरी मिस कर दोगे, तो एपिसोड मिस मत करना। एक तो आप बिलीव कर रहे हो कि यस मार्केट कुछ लॉजिक के साथ वर्क करता है, Stock Market सट्टा नहीं है। 19610 आप कल का वीडियो देख लेना, यही लेवल दिया था, यहीं से मार्केट बाउंस हो गया, कुछ गड़बड़ नहीं कर रहा हूं। अब जाके मैं कल क्या हो सकता है उसके बारे में डिस्कस कर रहा हूं। अब सबसे पहले आप देखोगे ना, बहुत से लोगों को लगता है कि यार ये क्या हो रहा है, मार्केट तो अब ऊपर चला गया। बट आपको एक चीज याद रखनी है, सपोर्ट की चीज याद रखनी है, मार्केट ऊपर तो चला गया, एग्रीड, बट आप देखोगे ना ये वाला जो लो है, ओके, ये वाला जो लो है, इसको यहां पे जो भी सपोर्ट था, जो भी बायर्स थे, एक बार ठन करके मार के फिर ऊपर बाउंस बैक हो रहा है। ओके, तो एक्चुअली खुश मत होना कि मार्केट बुलिश हो गया, मार्केट बुलिश हो गया, नहीं। अब मार्केट बुलिश कब है? ओके, यहां से आप देख सकते हो क्या कि एक भी हाई मार्केट ने बनाया है, नहीं बनाया है, राइट। तो अब लॉजिक बहुत सिंपल है, जब तक मार्केट 19870 के ऊपर नहीं जाता है, मार्केट अब बेरिश ही है। क्यों मैं ऐसे कह रहा हूं? क्योंकि मार्केट ने अपना पिछला लो जो था, भले मैंने 19610 दिया है, थोड़ा सा क्यों ना हो नीचे जाके फिर बाउंस बैक मारा है। अब ये इससे होता क्या है आप थोड़ा सा देख लो, क्या लॉजिक है, बहुत फंटास्टिक लॉजिक है। अब इतना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था, राइट, ये है कौन सा सपोर्ट, तो ये है खली वाला सपोर्ट। आप देख सकते हो मैंने कहा था राइट, नॉन स्टॉप बिना बकवास किए मार्केट ऊपर चला गया था। तो जब ऐसे सपोर्ट पे मार्केट आके रुक जाएगा तो डेफिनेटली बाउंस बैक होने वाला है। इसके लिए तो 19610 की लेवल दी थी। अब बाउंस तो हो गया, ओके, बट यहां पे अब मेरा नेक्स्ट थोड़ा सा कहानी में ट्विस्ट देख लो।
Most of the time very very high chances कि कल मार्केट 19757 के आसपास जाके वापस घूम के नीचे आने के चांसेस है। ओके, तो इसका मतलब क्या है, नंबर नोट कर लो। अगर 19757 के यहाँ पे आपको कुछ ऐसी रेड कैंडल दिखती है, पिन बार दिखती है या two candle stick three candle stick pattern दिखता है, तो आप क्या करोगे, 19757 के थोड़ा ऊपर स्टॉप लॉस, जो बनती है वो आपकी एंट्री, वापस 19610 का टारगेट। और अब के बार क्या होगा, तो अब के बार मोस्ट चांसेस ये स्टार, ये जो सपोर्ट है खली वाला, ये अपना काम कर चुका है, एक बार बाउंस दे चुका है, नीचे आ जाएगा। वेरी वेरी सिंपल लॉजिक, यही मार्केट है। ओके, अब कैसे नीचे आएगा, क्योंकि थोड़ा सा इसमें भी मार्केट तो रुलाने के लिए ही बैठा है, राइट। अब देखोगे ना मोर और लेस कैसे नीचे आ सकता है। अगर समझो किसी ने कहा था रेड पेन ज़्यादा यूज़ मत करना, मैं आपका रिस्पेक्ट करता हूं, मैं येलो पेन यूज़ करता हूं। अगर थोड़ा सा बाउंस बैक में भी दे सकता है, क्योंकि यहाँ पे बहुत पावरफुल बायर्स है, बट मोर और लेस आप देखोगे ना बाउंस बैक दे के यहाँ पे अब 19500 तक मार्केट आ सकता है। कहाँ पे, अगर 19757 से प्रॉपर 15 मिनट्स कैंडल में आपको रिवर्सल दिखेगा। ओके, मार्केट बुलिश कब होगा? बहुत सिंपल, क्योंकि ये पिछला हाई बनाया था मार्केट ने, बीच में एक भी हाई नहीं बनाया है, कुछ नहीं है, राइट, ऐसा कुछ भी नहीं है, तो सिंपल हो गया, राइट। अब दिमाग को ज्यादा लोड लेना ही नहीं है। जब मार्केट 19870 के ऊपर एटलीस्ट 15 मिनट्स में क्लोज हो जाएगा तब बुलिशनेस रहेगा। अब आप देखोगे इतने पावरफुल सेलर्स है, राइट, जैसे इधर इतने पावरफुल बायर्स थे, इतने पावरफुल सेलर्स अभी भी मार्केट में है जिन्होंने नॉन स्टॉप मार्केट को आज नीचे लेके आए। ओके, तो जैसे कहते हैं ना डॉन जिंदा है, वैसे बेयर्स सेलर्स जिंदा है, नहीं गए हैं। ये जो बुल्स उछल रहे हैं ये एक्चुअली क्या है, तो ये एक्चुअली इधर ही उछल के ऊपर जाना चाहिए था, तब तो कुछ कर नहीं पाए। अब खाली फुकट का उछल के हम जैसे बेचारे रिटेल ट्रेडर्स को कंफ्यूज कर रहे हैं। ओके, तो याद रखना ये बुलिश तभी ही होगा मार्केट लॉजिक के साथ जब आप 19870 के पिछले हाई के ऊपर जाएगा। अब ये भले बुल्स उछलने दो, but more और लेस वेरी हाई चांसेस 1975 से उछल के वापस नीचे आएंगे और 19610 का पहला टारगेट वापस, 19500 का सेकंड टारगेट।
सिंपल लैंग्वेज में बता रहा हूं, अगर समझ में आ रहा है तो यस समझ गया, कुछ तो लिखो, क्योंकि आप कंजूसी करते हो। डेढ़ हज़ार का जो आप देखते हो, समझते हो, ट्रेड भी लेते हो, बट लिखते कुछ नहीं हो, तो डेढ़ हज़ार का कमेंट्स का टारगेट रह जाता है। कमेंट्स का टारगेट बच गया तो फिर आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस डिटेल में कैसे मैं सिखाऊंगा सैटरडे को आधा घंटा। ओके, अब यहाँ पे ये सब कुछ हो गया, आपको भी पता चला रहेगा पुट कैसे लेना है। ओके, पुट अगर समझो कल इसके नीचे ही मार्केट गैप डाउन हो गया तो फैंटास्टिक, आपको मालूम है कि 19,500 तक ही जाना है। अगर आपको मन कर रहा है कि कॉल ले लो तो 19757 बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, ये मत करना। और जो एक्चुअल कॉल के बारे में सोचना है, बहुत बड़ी 100-150 पॉइंट की रैली आ सकती है 19870 के बाद। तो ये सब लॉजिक आपको पूरा का पूरा पता चला रहेगा। और क्योंकि आज हमारा सपोर्ट जो था 19610 का खली वाला, मार्केट ने आप देखोगे तोड़ दिया है, तो अब हम बहुत केयरफुल रहेंगे। ये जो बाउंस है ये टेम्पररी बाउंस है, मोस्टली 19757 से घूम के वापस आने के चांसेस है। आज के लिए निफ्टी में इतना ही। अब यहाँ पे जो कंसेप्ट सिखाने की चीज़ है ना, मैं बीच-बीच में सिखाते रहूँगा, बट आप मुझे बताना चाहिए कि मैं आपको सिर्फ सैटरडे को कंसेप्ट सिखाऊं या बीच-बीच में यही लेक्चर में मैं कंसेप्ट सिखाते जाऊं, ये आपको मुझे बताना है, क्योंकि सैटरडे को मैं पूरा का पूरा कंसेप्ट कवर करूंगा। बीच-बीच में अगर छोटे-छोटे कंसेप्ट्स आपको चाहिए तो आप लिखो teach concepts in video, teach concepts in video, तो मैं कल से ध्यान से आपको बीच-बीच में छोटे-छोटे कंसेप्ट्स डेफिनेटली सिखाऊंगा। बैंक निफ्टी आप देख लो, ओके, बैंक निफ्टी आप देख लो, ऐसे ही बाउंस नहीं हुआ है। आप 15 मिनट्स के चार्ट में जब देखोगे ना, आप हैरान हो जाओगे। ये है, ये किसका आ गया, ओके, ये देखो, ये 15 मिनट्स का चार्ट है, ओके, ये 15 मिनट्स का चार्ट है। आप देखोगे ना एग्जैक्टली ये जो हाई है 46,290 का, पहले बार अटेम्प्ट किया, नहीं सक्सेसफुल हुआ, स्ट्रेंथ था, वापस सेकंड अटेम्प्ट किया, डबल टॉप हो गया, टू टॉप्स हो गया, नहीं ये किया, फंटास्टिक, नीचे चला गया। हमने यहीं पे तो एंट्री ली थी, यहीं पे तो एंट्री ली थी, राइट, 170, 160 की यहीं पे तो ध्यान था और हमें मालूम था कि यहां तक आने वाला है, but at the same time safe side के लिए छोटे-छोटे टारगेट दिए, बट रिस्क टेकर्स को कहा था कि होल्ड करते रहो, देखो कितना आता है, पैसा कितना बनता है। अब यहां पे आप देखोगे ना, ये तो कल का बैंक निफ्टी का एनालिसिस था, आज क्या हो सकता है, तो मीन्स फ्राइडे को क्या हो सकता है। सबसे पहले आप देखोगे ना बैंक निफ्टी का जो नीचे का, अगर आपको यहाँ पे बीच में कहीं तो भी अब ऐसी कैंडल दिख गई ना, आपका लेवल्स क्या होगा, तो ये लेवल्स के बारे में देख लो। 45,620 का आपका पहला लेवल होगा, यानी कि यहां से अब जो गिरेगा वो 45,620 तक गिरेगा। ओके, और अब के बार बहुत ज्यादा चांसेस है कि 45,500 भी आएगा और 45,460 भी आएगा। तो और आप ये लॉजिकली भी देखो ना, क्यों हमें ये छोटा सा बाउंस वो भी लास्ट के 15 मिनट में यानी कि आधे घंटे में आया, तो क्यों इतना ज्यादा उछलना है कि मार्केट बुलिश हो गया, मार्केट बुलिश हो गया। आप देख सकते हो राइट, इतना मार्केट गिरा उसके कंपैरिजन में इतना सा तो ऊपर जाएगा ही राइट। अब अगर मार्केट समझो 46,100 तक गया या 46,300 तक गया, बैंक निफ्टी की बात कर रहा हूं, तब मैं कहूंगा कि जाके बुलिशनेस वापस आया है। यहां पे मोस्ट ऑफ द टाइम, और आप देखोगे ये पिछले सपोर्ट को तोड़ दिया है, और ये भी देखोगे ना मोर और लेस नो टाइम पास खली वाला सपोर्ट है, ये ऐसा ऐसा वाला सपोर्ट नहीं है, ये खली वाला सपोर्ट है, स्ट्रेट जा रहा है राइट, नीचे स्ट्रेट गया, ओके, नीचे स्ट्रेट देखो कितने पावर से टूट रहा है सपोर्ट, देखो ये ऐसा है, नीचे तोड़ने का इसका स्पीड देखो, सेलिंग ज्यादा है, ये ध्यान में आना चाहिए आपको। टेम्पररी बाउंस बैक है, ये रेंज पे 45,900 के आसपास रिवर्सल आ सकता है। आपको अगर ऐसी कुछ पिंक कलर की कैंडल दिखती है तो मार दो नीचे का पुट, कहां तक, तो जैसे मैंने कहा था 45,620 पहला, 45,500 दूसरा, 45,465 फाइनल टारगेट। ओके, तो कल क्या है, कैसे मार्केट या निफ्टी बैंक निफ्टी रिएक्ट कर सकता है, थोड़ा सा ऊपर क्योंकि बाउंस तो एक अच्छे खासे सपोर्ट से हुआ है, बट जैसे ही अगर एक पावरफुल रेड कैंडल नीचे के डायरेक्शन में दिखेगी तो वापस अपने पिछले सपोर्ट के यहाँ पे आएगा और अब के बार वो सपोर्ट को तोड़ के और नीचे जाने के चांसेस है। तो अब दोनों निफ्टी हो गई, बैंक निफ्टी हो गई, आप देखोगे मैं ज़्यादातर आपको वॉल्यूम्स भी नहीं बताता हूँ, बहुत सारे लोग मूविंग एवरेजेस बताते हैं, मैं वो भी नहीं बताता हूँ, मैं आरएसआई भी नहीं बताता हूँ, बट ऐसा नहीं है कि ये सब एनालिसिस हो नहीं सकता है, ये सब फैंटास्टिक काम करते हैं। बॉलिंजर बैंड्स नहीं बताता हूँ क्योंकि बॉलिंजर बैंड के तो माइंड ब्लोइंग कंसेप्ट्स है, बट ये मैं धीरे धीरे आपको बताऊंगा, हर दिन हर हफ्ते कुछ नए एनालिसिस के साथ मैं आपको सिखाऊंगा, बट बहुत ज़रूरी है कि आपको बने रहना है। अब यहाँ पे थोड़ा सा हम क्या करेंगे, देखेंगे जीएनएफसी में क्या बन रहा है। ओके, जीएनएफसी में मैं वीकली चार्ट ओपन करूंगा, आप खुद देख लो। ओके, क्या हो रहा है जीएनएफसी में, वीकली चार्ट है राइट, व्यू इंपॉर्टेंट है।
ऊपर जा रहा है, बाउंस हो रहा है, बाउंस हो रहा है। ओके, यहाँ पे एक सपोर्ट है और यहाँ पे देखोगे कुछ पावरफुल ऊपर के डायरेक्शन में नहीं जा रहा है। हमें कैसे स्टॉक पकड़ने हैं, यहाँ पे देखो जब ऐसे जाके ऐसे जा रहे हैं ना, तो यहाँ पे हमें स्टॉक पकड़ने हैं। ये वाले स्टॉक हमें चाहिए, ना कि ऐसे स्टॉक जिसका अभी भी ऊपर के डायरेक्शन में एनालिसिस या जाने का कोई स्वभाव दिख नहीं रहा है। ओके, तो आप ये जाएगा डेफिनेटली, ये ऊपर जाएगा क्योंकि यहाँ से रैली चालू हुई है। थोड़ा सा मैं अच्छा ड्रॉ कर लेता हूँ और ये आपको सीखना है क्योंकि इक्विटी ऑप्शन में बहुत ज़्यादा पैसा है, निफ्टी बैंक निफ्टी से भी ज़्यादा। आज आप एंड में अंबुजा सीमेंट देख लो, आप सिप्ला देख लो, आप पीवीआर आइनॉक्स देख लो, आप बहुत सारे जो फार्मा के स्टॉक्स है वो देख लो, पाँच पाँच छः छः परसेंट दिन में रिटर्न देते हैं। उसके कंपैरिजन में निफ्टी में आधा परसेंट, बैंक निफ्टी में एक परसेंट, वाव बैंक निफ्टी एक परसेंट चली गई, आप इतना खुश होते हो। बट सेम इफेक्ट आपको तीन परसेंट चार परसेंट दिन का इक्विटी ऑप्शन दे सकते हैं। आप हैरान हो जाओगे इतने स्पीड से, और एक ही डायरेक्शन में मूव होता है, नो कंफ्यूजन। बट ऐसे स्टॉक्स कैसे सिलेक्ट करना है वो भी इंपॉर्टेंट है। इसके लिए सिर्फ निफ्टी बैंक निफ्टी का एनालिसिस नहीं, ये भी जो सिखाता हूं उस पर ध्यान देना क्योंकि इस पे भी आप पैसा अच्छा खासा कमा सकते हो। अब यहाँ पे कंसेप्ट देख लो, और ये भले मैं वीकली चार्ट में सिखा रहा हूँ बट कंसेप्ट तो वही है, राइट। 15 मिनट्स में भी मार्केट वैसे ही चलेगा, तीन मिनट में भी ऐसे ही चलेगा, एक महीने में भी ऐसे ही चलेगा। अब हम गलती क्या करते हैं, हम ये जो इतनी बड़ी मूव आई है उसके कंपैरिजन में रिट्रेसमेंट आता है। ओके, अब रिट्रेसमेंट आता तो है बट इसका मतलब ये नहीं है कि आपने जहां पे ले लिया भगवान आप पे खुश होके या गुजरात के गुजराती लोग आप पे खुश होके यहाँ पे मार्केट को ऊपर, ये स्टॉक को ऊपर लेके जाएंगे, ऐसे नहीं होता है, राइट। तो हमें क्या करना है, ये पॉइंट के जब ऊपर जाएगा तब अलर्ट रहना है और वापस जब ऐसे जाएगा ये पॉइंट पे बाइंग करने को देखना है, ये सही पॉइंट है। इसके बाद पैसा ही पैसा, पैसा ही पैसा, अक्षय कुमार की तरह। क्यों? क्योंकि ये मोस्टली ऊपर ही जाएगा, इतने जो वेव है ना ये नेक्स्ट आपको पैसा देगा। बहुत सिंपल कंसेप्ट है Stock Market का, हम कॉम्प्लिकेट कर देते हैं। ओके, तो फिलहाल गुजरात नर्मदा सही नहीं है। पॉलीकैब, जो पॉलीकैब में हुआ है ना, आगे जाके गुजरात नर्मदा में होने वाला है। कैसे आप देख लो, मैं आपको बताता हूं, आप हैरान हो जाओगे, सीरियसली आप हैरान हो जाओगे कि पॉलीकैब <coughs> बहुत दिनों से मैं फॉलो कर रहा हूं, आप देख सकते हो क्या हो रहा था। ओके, ये देखो यहां से ऊपर गया, अब ओके, अब ये वाले इसके ऊपर तो गया, राइट। अब यहां से ये आपका परफेक्ट बाइंग पॉइंट था और बस बस बस, ओके, इतनी जितनी वेव थी इतनी ऑलमोस्ट आ गई है। थोड़ा सा मैं कहूंगा फिलहाल पॉलीकैब नहीं लेना है, क्यों? क्योंकि हमको ये पॉइंट में कैच करना है, ना कि यहां पे। फंटास्टिक, समझ में आया। अब नेक्स्ट चीज देखेंगे, पॉलीकैब तो टाइम हो गया पॉलीकैब का, पॉलीकैब की वायर तो लग गई। अब हम मार्क्सन देखेंगे। मार्क्सन अगर आप देखोगे ना, ये वीकली चार्ट है, यहाँ पे इसका रेजिस्टेंस है और आप देखोगे फंटास्टिक रेजिस्टेंस को तोड़ के ऊपर जा रहा है, तो आपको मार्क्सन पे ध्यान देना है। But at the same time यहाँ पे मुझे एंट्री करने को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। मैं ऐसे पॉइंट्स ढूंढता हूँ, ये ऐसे पॉइंट्स ढूंढता हूँ जहां पे मेरा स्टॉप लॉस बहुत छोटा, टारगेट बहुत बड़ा। तो यहाँ पे बिल्कुल भी एंट्री नहीं लूंगा, वापस नीचे और जब ऊपर जाएगा ना मैं यहाँ पे एंट्री लूंगा। बट अगर आप ट्रेड में बने हुए हो, फैंटास्टिक, राइट, आप देखोगे लगभग लगभग 140 जाने के अगले चांसेस है। आपका डिसीजन है, बट ये आपको छोटे टाइम फ्रेम में तो भी पुल बैक पे एंट्री लेना है। स्ट्रेट एंट्री कौन लेगा? आप एक रुपया कमाने जाओगे, दस रुपए का लॉस होगा। तो होप आपको आज का एनालिसिस पसंद आया रहेगा। Thanks a lot. आज का टारगेट है डेढ़ हजार कमेंट, अढ़ाई हजार लाइक्स, तो ही सैटरडे को बहुत फंटास्टिक आधा घंटा सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस डिटेल में each and every point cover करने वाले हैं, तो मिस मत करना, कमेंट करना। आपको अगर कोई स्टॉक आपका एनालिसिस चाहिए उसके बारे में लिखना, बट कमेंट करते रहना, लाइक करते रहना, लोगों के साथ शेयर करना, और कल वापस निफ्टी बैंक निफ्टी में फंटास्टिक एनालिसिस के लिए रेडी रहना।